नमस्कार बच्चों, आप सभी का व्यावसायिक अध्ययन की ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है। आज मैं आपको व्यवसाय, व्यापार और वाणिज्य पाठ के अंतर्गत जोखिम की प्रकृति, उसकी विशेषताएँ, उसके कारण और एक उद्योग को स्थापित करने के लिए कौन से मूल घटक होते हैं, इसके बारे में अध्ययन करवाऊंगी। चलिए जानते हैं कि जोखिम तत्व होता क्या है। जोखिम, बच्चों, यह शब्द आपकी दिनचर्या में कहीं ना कहीं ज़रूर प्रयोग होता है। आप अक्सर सुनते हैं कि यह कार्य ना करो, इसमें बड़ा जोखिम है। किसी भी कार्य को करने से पहले आपको कह दिया जाता है कि यह कार्य बड़ा ही रिस्की या जोखिमपूर्ण है। क्यों? ताकि उसको करने में किसी प्रतिकूल घटना का सामना ना करना पड़ जाए या किसी प्रकार की हानि या नुकसान ना हो जाए। प्यारे बच्चों, कुछ समझ में आया जोखिम क्या हो सकता है? चलिए जानते हैं। साधारण तौर पर किसी प्रतिकूल घटना के घटित होने की संभावना को हम जोखिम कहते हैं। इसी प्रकार जब व्यवसाय में भी अपर्याप्त लाभ या हानि होने की संभावना बनी रहती है तो उसे व्यवसाय जोखिम की संज्ञा दी जाती है। हम जानते हैं व्यवसाय की स्थापना लाभ प्राप्ति के लिए की जाती है, जिसे एक व्यवसायी अपने व्यवसाय को दीर्घकाल तक जीवित रखकर प्राप्त करना चाहता है, जिसके लिए वह व्यवसाय की लगातार प्रगति हेतु अनेक योजनाएँ बनाता है और उन्हें क्रियान्वित करता है। यह सब कार्य वह अपने व्यवसाय के भविष्य के दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर करता है, परंतु भविष्य अनिश्चितताओं और आकस्मिकताओं से भरा हुआ है, तो व्यवसाय के नियंत्रण से ये बाहर होती हैं, जो समय तथ्य पर निर्भर करती हैं। हम व्यवसाय की स्थापना पर्याप्त लाभ अर्जित करने के लिए करते हैं, परंतु यह लाभ हमें प्राप्त होंगे या नहीं होंगे, कहीं इसको संभव तौर पे नहीं कहा जा सकता। हानि होगी या नहीं होगी, इसका भी खतरा बना रहता है। तो यह भय जो सदैव व्यवसाय पर बना रहता है, तो इसे हम क्या कहेंगे? हानि होने की इसी संभावना को जो अचानक किसी घटना या परिस्थिति के परिवर्तन के कारण उत्पन्न हो जाए, हम व्यवसाय जोखिम कहते हैं। यहाँ यह स्पष्ट है कि यह हानि नहीं है, हानि होने की संभावना का होना है। यह व्यावसायिक जोखिम अनिश्चितताओं और आकस्मिक घटनाओं का परिणाम होती हैं, जो व्यवसाय के नियंत्रण से बाहर होती हैं। उदाहरण के लिए, आपकी वस्तु की मांग में अचानक परिवर्तन हो जाए, ग्राहक किसी कारणवश आपकी वस्तु को खरीदने से मना कर दें, उपभोक्ता आपकी रुचि से किसी कारण से परिवर्तन कर ले, नई प्रतियोगी फर्म बाजार में आ जाए, बाज़ार में कच्चे माल के मूल्य बढ़ जाएँ या किसी कारण से लागतें बढ़ जाएँ, ये सभी स्थितियाँ आपको हानि की स्थिति में लाकर खड़ा कर देंगी, वर्तमान लाभ में कमी ला देंगी। प्राय इस व्यवसाय जोखिम को हम दो प्रकार में बांट सकते हैं, अनिश्चित जोखिम और शुद्ध जोखिम। अनिश्चित जोखिम को अनुमानित संबंधी जोखिम भी कहा जाता है। इसमें व्यवसाय लाभ और हानि दोनों स्थिति की संभावना में बना रहता है। यदि भविष्य की परिस्थितियाँ व्यवसाय के पक्ष में होती हैं तो व्यवसाय लाभ अर्जित करता है। यदि परिस्थितियाँ प्रतिकूल हो जाती हैं तो उसे हानि का सामना करना पड़ता है। जैसे बाजार में आपकी वस्तु की मांग बढ़ जाए तो लाभ होगा, यदि घट जाए तो हानि। वस्तु के मूल्य में भी अचानक यदि उतार चढ़ाव हो जाए तो व्यवसाय लाभ हानि दोनों ही स्थितियों में बना रहेगा। इसी प्रकार मशीन, बिजली, पूंजी की पर्याप्त मात्रा यदि आवश्यकता के समय उपलब्ध ना हो तो व्यवसाय हानि की स्थिति में हो सकता है। ग्राहक फैशन के कारण रुचि बदल दें या आपकी वस्तु को अपना लें या त्याग दें, ये सभी आपको हानि और लाभ की स्थिति में ला सकता है। सरकार की नीति में अचानक परिवर्तन हो जाए तो व्यवसाय लाभ हानि की स्थिति में हो जाता है। इस प्रकार के अनिश्चित जोखिम का अनुमान संभव है, यह जानबूझकर वहन किया जाता है और इसमें लाभ हानि दोनों पक्षों को देखा जाता है और इसके कुछ भाग के जोखिम का हम बीमा करवा सकते हैं। अब देखते हैं शुद्ध जोखिम क्या है। शुद्ध जोखिम की स्थिति में व्यवसाय हानि होने या ना होने की स्थिति में होता है, जो घटना के घटित होने पर निर्भर करती है। जैसे किसी मुकदमे का हार जाना जो व्यवसाय के ऊपर हुआ था, आग, चोरी, हड़ताल, किसी कर्मचारी का मर जाना, मृत्यु हो जाना, ये सब परिस्थितियाँ उत्पन्न होने के कारण व्यवसाय हानि उठाता है, अन्यथा नहीं उठाता है। तो यह जोखिम हमेशा ही व्यवसाय में बना रहता है, इसका अनुमान लगाया नहीं जा सकता, परंतु इसका बीमा करवाना आवश्यक होता है। हम निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं कि व्यवसाय का जोखिम उसके आंतरिक और बाहरी वातावरण की अनिश्चितता के कारण उत्पन्न होता है, जो व्यवसायी द्वारा सही सही पूर्वानुमान लगाकर इसे कम किया जा सकता है, अन्यथा इस हानि का सामना अवश्य ही करना पड़ता है। व्यवसाय जोखिम प्रतिकूल घटना के कारण व्यवसाय को हानि होने की संभावना को बनाए रखना है। यह घटनाएँ व्यवसाय के नियंत्रण से बाहर होती हैं। चलिए इसकी गहनता से जानने के लिए इसकी प्रकृति और विशेषताओं पर नज़र डालते हैं।
सबसे पहली विशेषता है, व्यवसायिक जोखिम अनिश्चितताओं के कारण होते हैं। व्यवसाय में जो भी क्रियाएँ करनी होती हैं वह अनिश्चित होती हैं। कितनी वस्तुएँ बनानी हैं यह विचार बाजार मांग पर निर्भर करेगा, जो कम या ज़्यादा हो सकती हैं, और वस्तु का बाजार प्रतियोगिता पर, उपभोक्ता की रुचि, मूल्य, पूर्ति आदि से प्रभावित होगा। यानी व्यवसाय भविष्य की घटनाओं से अनभिज्ञ होता है, जो अनिश्चितता को जन्म देती है। हम निश्चित रूप से कुछ नहीं कह सकते कि व्यवसाय अमुक कार्य को कर सकेगा या नहीं। व्यवसाय में अनिश्चितता के कई कारण हो सकते हैं, चलिए उन्हें जानते हैं। जैसे प्राकृतिक आपदाएँ, जिसमें भूकंप, बाढ़, सूखा, आंधी, तूफान, सुनामी, बिजली गिरना, हिमपात, महामारी, टिड्डी दल का फसल पर आक्रमण करना, ये सब शामिल है, जो व्यवसाय को हानि उठाने की परिस्थिति में खड़ा कर देती हैं। दूसरा संकट हम मान सकते हैं व्यावसायिक संकट के रूप में। वस्तुओं की मांग और पूर्ति में परिवर्तन, मूल्य में परिवर्तन, ग्राहक के फैशन और रुचि में बदलाव, प्रतियोगिता का प्रभाव, ग्राहक की अतिरिक्त विक्रय सेवाएँ नीति, लागतों में वृद्धि, ये सब इसके अंतर्गत शामिल होती हैं। राजनीतिक कारणों के कारण, जैसे सरकार की उद्योग नीति में परिवर्तन हो जाना, ग्रांट अनुदान की मात्रा में कमी कर देना, समर्थन ना मिलना, अतिरिक्त प्रतिबंध लगा देना, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। तकनीकी कारणों में नई तकनीक का आगमन, मशीनीकरण, दोषपूर्ण मशीनों का प्रयोग करना, ये सब शामिल है। मानवीय कारण में हड़ताल, तालाबंदी, चोरी, गबन, असावधानीपूर्वक कार्य, कर्मचारियों के कार्य के प्रति जो अरुचि है वो हो जाना, श्रमिकों की उपलब्धता में कमी होना, ये सब इसमें शामिल होता है। यह सभी कारण व्यवसाय में अनिश्चितता के तत्व को बनाए रखते हैं जो जोखिम के कारण होते हैं। इनको पूर्वानुमान लगाना बहुत कठिन होता है। दूसरी इसकी विशेषता है या प्रकृति है, जोखिम प्रत्येक व्यवसाय का आवश्यक अंग है। हर एक व्यवसाय में जोखिम बना रहता है। यह जोखिम की मात्रा भिन्न-भिन्न व्यवसायों की परिस्थितियों के अनुसार घटती या बढ़ती रहती है। जोखिम को समाप्त नहीं किया जा सकता, परंतु इसको कम करने के प्रयास अवश्य किए जा सकते हैं। तीसरा है, जोखिम की मात्रा व्यवसाय की प्रकृति और आकार पर निर्भर करती है। किस प्रकार का व्यवसाय है, इस पर व्यवसाय की जोखिम की मात्रा निर्भर करती है। यदि दैनिक वस्तुओं से संबंधित है, जैसे नमक, दूध, घी, मक्खन, गैस, चाय, चीनी इत्यादि, जिनकी मांग सदैव और अवश्य ही बनी रहती है, ऐसे व्यवसायों में जोखिम कम होता है क्योंकि वस्तुएँ हर हाल में बिक जाती हैं। दूसरी तरफ फैशन, विलासिता की वस्तुओं से जुड़े उद्योग जैसे मोटर कार, कपड़े, टीवी, फ्रिज, आभूषण, मकान इत्यादि में जोखिम अधिक होता है। तरफ इन वस्तुओं की मांग सीमित होती है तो दूसरी तरफ इनमें पूंजी विनियोग तत्व, नव प्रवर्तन, इन सब की संभावनाएँ अधिक हो जाती हैं।
एकाधिकार प्रवृत्ति वाले उद्योग में कम जोखिम की संभावना होती है। अब यदि व्यवसाय के आकार की दृष्टि से देखा जाए तो बड़े व्यवसायों में ज़्यादा जोखिम होता है, क्योंकि उनमें उत्पादन, विक्रय, पूंजी, विनियोग, क्षेत्र विस्तार, ग्राहक, ये सभी बड़ी मात्रा में होते हैं। जरा सा परिवर्तन भारी नुकसान कर देता है। तो दूसरी तरफ छोटे व्यवसायों में सीमित उत्पादन और सीमित पूंजी के कारण कम हानि होने की संभावना बनी रहती है। अर्थात ज़्यादा पैसा ज़्यादा नुकसान, कम पैसा कम नुकसान। चौथी विशेषता है जोखिम उठाने का प्रतिफल लाभ होता है। कहते हैं कि लाभ व्यवसायी के साहस का नतीजा है। जो व्यवसायी जितना अधिक साहसी व बड़े-बड़े योजनाओं में बिना डरे पैसा लगाता है और उसे चलाता है, वह उतना ही अधिक लाभ कमाता है। अंत बड़ा व्यवसाय बड़े लाभ, बड़ी हानि भी होती है और जोखिम की मात्रा भी उतनी ही बड़ी होती है। अंत लाभ और जोखिम में धनात्मक संबंध है। बड़ा व्यवसाय अधिक लाभ अधिक जोखिम, छोटा व्यवसाय कम लाभ कम जोखिम। अधिक जोखिम अधिकतम लाभ के अवसरों को बढ़ाता है। यही अधिकतम लाभ एक व्यवसायी को बड़े व्यवसाय की तरफ बढ़ने में आकर्षित करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये जानने का प्रयास करते हैं कि व्यवसायिक जोखिम के क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला कारण है प्राकृतिक कारण। बच्चों, प्राकृतिक आपदाओं के कारण से भी व्यवसाय को जोखिम वहन करना पड़ता है। प्राकृतिक पर मनुष्य का नियंत्रण नहीं होता, यह परिस्थितियाँ कभी भी कहीं भी उत्पन्न हो जाती हैं। इन प्राकृतिक आपदाओं का हम ठीक से पूर्वानुमान भी नहीं लगा सकते। जैसे विश्व की संपूर्ण अर्थव्यवस्था इस समय कोविड नाइन्टीन की महामारी से जूझ रही है। अनेक व्यवसाय बंद होने की स्थिति में हैं, उनके लाभ घट गए हैं। पर्यटक उद्योग, खाद्यान्न उद्योग, भोजनालय, वायुयान, आयात व्यापार, निर्यात व्यापार, ये सभी प्रभावित हैं। इसी तरह से गुजरात के भूकंप ने और सुनामी ने देश को व्यापारिक दृष्टि से जोखिम की स्थिति में ला दिया था। यह आपदाएँ मौसम, धरती के भूगर्भ में परिवर्तन, वातावरण आपदा से उत्पन्न होती हैं, जैसे आंधी, तूफान, बिजली गिरना, प्रदूषण, हिमपात, बाढ़ आ जाना, सूखा हो जाना, भूकंप आ जाना, भूमि खिसकना, गैस या टिड्डी दल का हमला हो जाना, बादल फट जाना इत्यादि। इनसे व्यवसायों को भारी हानि का सामना करना पड़ सकता है। दूसरा है मानवीय कारण। ऐसे कारण जो मानव की गलतियों का परिणाम स्वरूप व्यवसाय को जोखिम की स्थिति में ला देते हैं। कर्मचारी और प्रबंधक की असावधानी, बेईमानी, लापरवाही, काम चोरी, उतावले निर्णय, कार्य के प्रति अरुचि, अज्ञानता, अकुशलता, ग्राहकों द्वारा चोरी करना, फैशन या रुचि में बदलाव ले आना, ये सब कारण व्यवसाय को हानि की स्थिति में ला सकते हैं।
कर्मचारी उत्पाद की चोरी व गबन करते हैं, ग्राहकों को धोखा देते हैं, कार्य पर सावधानी से कार्य नहीं करते, उधार विक्रय से भुगतान प्राप्त नहीं होता, मिलावट, धोखाधड़ी अपनाई जाती है, कर्मचारी हड़ताल तालाबंदी को अपनाते हैं, ये सभी कारण व्यवसाय में जोखिम तत्व को बढ़ा देते हैं। अब देखते हैं आर्थिक कारण क्या है। आर्थिक कारण से व्यवसाय के लाभ सीधे प्रभावित होते हैं, जो वस्तु की मांग में अनिश्चितता, भारी प्रतियोगिता, मूल्य में गिरावट, देयताएँ, तकनीकी परिवर्तन, उत्पाद विधि में परिवर्तन, ब्याज की दरों में वृद्धि हो जाना, करों की बढ़ोतरी हो जाना, लागत में वृद्धि हो जाना, स्टॉक में वृद्धि हो जाना, प्रतियोगी की छूट संबंधी नीतियाँ, ये सभी कारण व्यवसाय को जोखिम की स्थिति में खड़ा कर देती हैं। अन्य कारण, इसके अतिरिक्त कुछ अन्य कारण भी हैं जो व्यवसाय को प्रभावित करते हैं, जैसे देश में राजनीतिक उथल-पुथल का होना, मशीनों का न चलना या खराब हो जाना, बॉयलर का अचानक फट जाना, मुद्रा के विनिमय दर में उतार चढ़ाव आना, तैयार माल का दोषपूर्ण हो जाना, नई तकनीक का अचानक आ जाना, सरकारी प्रतिबंध लागू होना, करों की नीतियों में परिवर्तन हो जाना, आयात निर्यात पर प्रतिबंध, किसी व्यापार के कानून में परिवर्तन इत्यादि, जिससे व्यवसाय में जोखिम की संभावनाएँ बढ़ जाएँगी। बच्चों, आपने अब तक जोखिम के बारे में जाना, तो क्या जोखिम से बचने के कोई उपाय नहीं है? बच्चों, कुछ सावधानियाँ बरत कर हम जोखिम के प्रभाव को कम कर सकते हैं, परंतु पूर्णतः समाप्त नहीं कर सकते। जैसे अधिक जोखिम से भरे व्यावसायिक सौदों को ना अपनाना, ना करना, बीमा कंपनियों के शरण में जाना, छोटे जोखिमों के लिए आयोजन और बड़े जोखिमों के लिए संचय को बढ़ावा देना, मध्यस्थों द्वारा निर्माताओं के जोखिम का बंटवारा कर लेना, प्रबंधकों का कुशलतापूर्वक कार्य करना, कर्मचारियों द्वारा कार्य के दौरान सावधानियाँ बरतना और काफ़ी हद तक पूर्वानुमान लगाने का प्रयास करना। ये सभी कारण आपको जोखिम को कम करने में सहायता प्रदान करते हैं। चलिए अब उन तथ्यों का अध्ययन करते हैं जो एक व्यक्ति को व्यवसाय स्थापित करते समय ध्यान में रखने होते हैं, जिनका गहनता से अध्ययन करके एक व्यवसायी अपने व्यवसाय का चयन कर सकता है। वर्तमान समय में यानी व्यापार के आरंभ करने के मूल घटक व्यवसाय अनेक रूपों में है, जैसे एकाकी, साझेदारी, सहकारी समिति, कंपनी इत्यादि। इन सभी स्वरूपों की अपनी अपनी विशेषताएँ हैं। उद्यमी जिसने व्यवसाय या उद्यम को स्थापित करना है या जो प्रवर्तक व्यवसाय की खोज के विचार को अपने मस्तिष्क में लेकर आया है, दोनों के द्वारा व्यवसाय संबंधी निर्णय बड़ी सावधानी पूर्वक लिए जाने चाहिए। एक बार आरंभ किया व्यवसाय में परिवर्तन लाना अत्यंत कठिन होता है, इसलिए उन्हें प्रत्येक व्यवसाय की संभावित समस्याओं का पूर्वानुमान बड़ी सावधानी से करना होता है।
तथा कम से कम लागत पर उत्पन्न सभी समस्याओं का समाधान भी। अंत व्यवसाय को खोलने की योजना बनाना और उसे क्रियान्वित करने में व्यवसाय के स्थान, संभावित ग्राहक, माल की पूर्ति, किस्में, कर्मचारी चयन, पूंजी आदि तथ्यों पर विशेष ध्यान देना होता है। अंत एक उद्यमी को व्यवसाय आरंभ करते समय विभिन्न बातों पर विशेष ध्यान देना होता है। चलिए उनके बारे में जानते हैं। सबसे पहला है व्यवसाय के स्वरूप का चयन। एक उद्यमी द्वारा सर्वप्रथम व्यवसाय की प्रकृति और उसके प्रकार पर ध्यान देना होता है। वह किस प्रकार का व्यवसाय करना चाहता है, माल के क्रय विक्रय संबंधी अर्थात ट्रेडिंग के रूप में, या कच्चे माल को पक्के माल में निर्मित करने संबंधी यानी निर्माणी व्यवसाय, या सेवा से जुड़े व्यवसाय जैसे बैंकिंग, बीमा, ट्रांसपोर्ट, पैकिंग का कार्य, विज्ञापन, संग्रहण इत्यादि। वह इस व्यापार को एकाकी व्यक्ति के रूप में, साझेदारी के रूप में या कंपनी के रूप में करना चाहता है। व्यवसाय को चुनते समय उसके द्वारा उत्पन्न वस्तु के संभावित ग्राहक क्या होंगे, उसका स्वयं का तकनीकी ज्ञान कितना है, उत्पाद के प्रति रुचि क्या है उसकी, सभी निर्णय व्यवसाय के स्वरूप को प्रभावित करेंगे। फर्म का आकार। व्यवसाय को चुन लेने के पश्चात व्यवसाय का आकार व विस्तार संबंधी निर्णय लिया जाता है। एक उद्यमी को व्यवसाय का पैमाना निर्धारित करते समय पूंजी, उत्पादन, साधनों की उपलब्धता, उत्पाद की प्रकृति और उसकी मात्रा, उसके विस्तार की संभावनाएँ, पर्याप्त प्रबंध क्षमता, जोखिम की मात्रा, विपणन सुविधाएँ, बाजार की दिशाएँ, ये सब के आधार पर व्यवसाय के बड़े और छोटे आकार को निश्चित करना होता है। स्वामित्व के स्वरूप का चुनाव। यदि स्वामित्व की दृष्टि से देखा जाए तो व्यवसाय एकाकी, साझेदारी, संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय, संयुक्त पूंजी कंपनी इत्यादि अनेक रूपों में हो सकता है। यह स्वरूप अपने गुण और दोषों के कारण अलग-अलग दशाओं में उपयुक्त होते हैं। व्यवसाय के स्वामित्व का चयन करते समय पूंजी की आवश्यकता, दायित्व, लाभ विभाजन, स्थापना की औपचारिकताएँ, स्थायित्व, हित हस्तांतरण, जोखिम की मात्रा, प्रबंधकीय आवश्यकताएँ, गोपनीयता, नियंत्रण, सरकारी हस्तक्षेप आदि घटकों पर ध्यान रखना होता है। उदाहरण के तौर पर यदि आप पूंजी के आधार पर निर्णय लेना है कि कौन सा व्यवसाय स्थापित किया जाए तो कम पूंजी व्यवसाय के लिए एकाकी व्यवसाय उपयुक्त है, अधिक पूंजी के लिए साझेदारी और सबसे अधिक पूंजी के लिए कंपनी व्यवसाय उपयुक्त है। अगर जोखिम के दृष्टि से निर्णय लेना है तो कम जोखिम वाला व्यवसाय एकाकी व्यवसाय है, थोड़े सा ज़्यादा जोखिम वाला साझेदारी व्यवसाय है और अधिक लाभ और सीमित जोखिम वाला व्यवसाय है। दायित्व की दृष्टि से देखना हो तो सीमित दायित्व वाली कंपनी सबसे उत्तम विकल्प है।
इन घटकों के आधार पर हम व्यवसाय स्वामित्व का चयन कर सकते हैं। उद्यम का स्थान, व्यवसाय का स्थान व्यवसायिक क्रियाओं के संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अंत इसे बड़ा सोच समझ कर चुनना चाहिए। इसे चुनते समय कच्चे माल की उपलब्धता, श्रमिकों की उपलब्धता, बिजली आपूर्ति, बैंकिंग यातायात, संप्रेषण भंडार सुविधाएँ, अनुकूल वातावरण, विकास संभावनाएँ, पर्याप्त बाजार आदि पर विचार करना होता है। व्यवसाय के स्थान में आसानी से परिवर्तन नहीं होता है। ऐसा करने पर ऊँची लागत वहन करनी पड़ सकती है। अंत स्थान का चुनाव बड़ी सतर्कतापूर्वक करना चाहिए। प्रस्थापन की वित्त व्यवस्था। बच्चों, व्यवसाय की स्थापना और उसे बनाए रखने के लिए पर्याप्त मात्रा में पूंजी होनी चाहिए। यह पूंजी रोज के दैनिक खर्चों का भुगतान करने अर्थात कार्यशील पूंजी के रूप में या स्थायी संपत्तियों को क्रय करने जैसे भूमि, भवन, फर्नीचर व चल संपत्तियाँ जैसे रोकड़, बैंक शेष, स्टॉक, देनदार के रूप में पर्याप्त मात्रा में व्यवसाय में अवश्य होनी चाहिए ताकि व्यवसायिक गतिविधियों में गतिशीलता बनी रहे। व्यवसाय में वित्त की व्यवस्था उचित मात्रा में बनी रहनी चाहिए, जो व्यवसाय के आकार पर, प्रकृति पर निर्भर करेगी। इसमें किस प्रकार की पूंजी व्यवसाय को चाहिए, दीर्घकालीन या अल्पकालीन, इसका निर्धारण करना होता है। उन्हें प्राप्त करने के स्रोतों को भी देखना होता है और फिर उनका सर्वोत्तम प्रयोग संभव बनाना होता है। वित्त की प्राप्ति हेतु प्रतिभूतियों को जारी करना है या नहीं करना, या उनका कितना मूल्य निर्धारित करना है, ये सब निर्णय भी इसमें शामिल होते हैं। भौतिक सुविधाएँ। पूंजी उपलब्ध करने के पश्चात व्यवसाय की भौतिक सुविधाओं की व्यवस्था की जाती है, जैसे मशीन, साजो सामान, भवन, औजार, फर्नीचर, उपकरण आदि, जो व्यवसाय की प्रकृति और आकार, वित्त व उत्पादन प्रक्रिया पर निर्भर करेगी। यदि व्यवसाय बड़े आकार में है तो स्थायी संपत्तियाँ अधिक चाहिए, अन्यथा कम चाहिए। स्थायी संपत्ति में विनियोग बड़ी मात्रा में होता है और इसमें आसानी से परिवर्तन भी नहीं किया जा सकता, अतः इसका निर्णय लेते समय बड़ी सावधानी बरतनी होती है। संयंत्र की स्थापना। भौतिक सुविधाओं की व्यवस्था के पश्चात मशीनों के कारखानों में लगाने की योजना बनाई जाती है, जिसमें मशीनों का घेराव, कच्चे माल की उपलब्धता, श्रमिकों की कार्य सुविधाएँ, सामग्री का अपव्यय ना हो, कार्य में प्रवाह गतिशीलता बनी रहे, सभी साधन सुगमतापूर्वक सही जगह पर उपलब्ध हो, निर्मित माल की पर्याप्त मात्रा और सुगमता से उपलब्धता की व्यवस्था हो, इन सभी तथ्यों का विशेष ध्यान रखना होता है।
सक्षम और वचनबद्ध कामगर बल। व्यवसाय के कार्यों को संचालित करने के लिए कुशल और टिकाऊ कर्मचारी, प्रबंधक, श्रमिक की आवश्यकता होती है, जो भौतिक साधनों का कुशलतापूर्वक प्रयोग करके इच्छित परिणाम दे सकते हैं। व्यवसाय व्यक्तियों के स्वरूप में या व्यक्तियों के रूप में व्यवसायिक क्रियाओं को करता है, जिसमें स्वामी, प्रबंधक, कर्मचारी, श्रमिक सभी आते हैं। इन सभी व्यक्तियों की व्यवसाय संचालन हेतु व्यवस्था करना भी अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है। विभिन्न स्तर पर पदों की आवश्यकता का अनुमान लगाना, उनकी उपलब्धता का पता लगाना, उनके शिक्षण प्रशिक्षण की व्यवस्था करना और समय-समय पर उनको प्रेरित करना, जिससे कर्मचारियों के कार्य में रुचि बनी रहे और वो प्रगति की दिशा में संस्था को ले जा सके और साथ में संस्था में वो टिके रहें। अब देखते हैं कर संबंधी योजना। व्यवसाय में भिन्न-भिन्न स्वरूपों में कर दायित्व उसकी स्थापना संबंधी औपचारिकताओं व अलग-अलग अधिनियम के तहत स्थापित होने के कारण भिन्न-भिन्न होते हैं। कोई व्यवसाय कर प्रावधानों से बचा होता है तो किसी व्यवसाय पर सबसे अधिक कर दायित्व होते हैं। यह कर दायित्व व्यवसाय की प्रकृति और स्वरूप पर निर्भर करते हैं। इसलिए व्यवसाय निश्चित करते समय प्रवर्तक और उद्यमी को कर का दृष्टिकोण भी व्यवसाय के चयन में बड़ी सावधानी पूर्वक ध्यान देना होता है। इसलिए व्यवसाय निश्चित करते समय प्रवर्तक व उद्यमी को कर के दृष्टिकोण से भी व्यवसाय चयन का पूर्व विश्लेषण कर लेना होता है। उद्यम परिवर्तन। सभी वर्णित बातों का चयन करने के पश्चात अब उद्यमी व्यवसाय को वास्तविक रूप में स्थापित करने का निर्णय ले सकता है। संसाधनों में गतिशीलता प्रदान की जाती है, कर्मचारियों को कार्य बांटा जाता है, वस्तु का उत्पादन शुरू होता है, विज्ञापन के माध्यम से जनता को वस्तुओं की जानकारी दी जाती है, वस्तुओं की मांग उत्पन्न होती है और इस प्रकार प्रवर्तन प्रक्रिया नए विचार अनेक अवस्थाओं से गुजरते हुए वास्तविकता को प्राप्त होते हैं और अब एक व्यवसायी इकाई की स्थापना हो जाती है। बच्चों, जोखिम संबंधी अध्याय हमारा यहाँ पर समाप्त होता है। आशा है इसे आपने ध्यान से सुना होगा और समझा भी होगा। चलिए आपके ज्ञान को परखा जाए। मान लीजिए आप किसी बेकरी व्यवसाय को खोलने जा रहे हैं तो किन बातों का ध्यान रखेंगे, इस पर एक रिपोर्ट तैयार कीजिए। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपने करना है वो क्या है? जोखिम अनिश्चितता की जननी है, इस पर अपने विचार को प्रकट कीजिए। धन्यवाद बच्चों।